गुड मॉर्निंग साथियों, मैं अनुभव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार पर। सभी साथियों को दोस्तों राम राम, राधे राधे। I hope आप लोग अच्छे होंगे, घर पर होंगे, स्वस्थ होंगे और अच्छे तरीके से आप लोगों की पढ़ाई प्रिपरेशन बेहतर ढंग से चल रही होगी। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता था कि क्लास जो है वो हमारी 11 बजे से स्टार्ट होनी थी, बट कुछ टेक्निकल इशू की वजह से वो क्लास इस समय पर लाइव नहीं हो पाई। ठीक है, तो मैं इस क्लास को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ठीक है, मैं इस क्लास को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जो आपकी एक सेशन है ढाई बजे का वो उसी समय पर रहेगा। मैं इस सेशन को भी रिकॉर्ड कर देता हूँ जिससे आपको ये मिल जाएगा, आप लोग इसको देख लीजिएगा, centre of gravity and moment of inertia of first part. ठीक है, ये आपके पास सेशन है, रहेगा। ठीक है, तो शुरुआत शुरुआत करते हैं हम लोग। ठीक है, शुरुआत करते हैं हम लोग अपने क्लास की। और इस पर आने से पहले मैं आप लोगों के साथ थोड़ी सी चर्चा करना चाहूँगा कि कुछ चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, कुछ चीज़ें आप लोग ध्यान रखिएगा कि बहुत सारी रिस्पेक्टिव चीज़ें हैं जो मुझे आपको बतानी है। जैसा कि आप लोगों को पता है बेटा कि आपका एग्ज़ाम 16 से 18 दिसंबर आपके पास है, 16, 17 और 18 दिसंबर को आपका पेपर है। ठीक है, तो आप इनमें क्या कर सकते हैं भाई, इनमें बिल्कुल इस ई बुक के माध्यम से, इस ई बुक के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, बिल्कुल अपनी तैयारी को और मजबूत और सुदृढ़ कर सकते हैं। ज़बरदस्त तरीके से लगे रहिए, जुटे रहिए, बिल्कुल अपनी प्रिपरेशन को मजबूत मजबूत धार के साथ आगे की तरफ बढ़ाते रहिए। ठीक है, आपको सफलता जरूर मिलेगी। आपको सफलता क्या है दोस्तों, जरूर मिलेगी। तो बस आपको क्या करना है, बस कंटिन्यूअसली काम करना है। कंटिन्यूअसली क्या करना है दोस्तों, काम करना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा या रहने वाला है। ठीक है, इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको ये क्यूआर कोड के माध्यम से इस बुक को परचेस करना है और ई बुक माध्यम से ही प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, ई बुक माध्यम से ही क्या करनी है दोस्तों, प्रैक्टिस आपको करनी है और अपने प्रैक्टिस को थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ाना है। तो अगर मैं आप लोगों को बताऊं, ठीक है, अगर मैं आप लोगों को बताऊं कि आप लोगों के पास सी बी टी 2 का भी नेविगेटर है और आज आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट अपडेट भी है जो कि मैं अभी थोड़ी देर बाद आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, तो उसको भी आप लोग सुनिएगा, देखिएगा। सी बी टी 2 का नेविगेटर भी दोस्तों आप लोगों के पास आ चुका है, इस चीज़ पर भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर फुल्ली सॉल्व क्वेश्चन आपके पास लगभग 4050 क्वेश्चन जो हैं वो आपके पास क्या है दोस्तों, आ, मिलने वाले हैं, देखने वाले हैं। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। सेशन आपका, आपके पास ये जो 4050 क्वेश्चंस के लगभग हैं, ये आपके पास कंप्लीट टेक्निकल नॉन टेक्निकल के रहेंगे, जो भी सी बी टी 2 का सिलेबस है। ठीक है, इस क्यूआर कोड के माध्यम से इस आप नेविगेटर को भी परचेस कर सकते हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो ये आप सभी चीज़ों पर थोड़ा सा आप लोग क्या करिएगा, बिल्कुल ध्यान देकर चलिए, ठीक है, बिल्कुल ध्यान देकर आप लोग क्या करेंगे, चलेंगे, ठीक। और इस तरीके से सभी चीज़ों पर आप लोग फोकस करते हुए आगे की तरफ बढ़िएगा, ठीक। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि आपके पास RRB JE CBT 2 के कुछ कोर्सेज के बारे में, तो RRB JE CBT 2 के अगर मैं कोर्सेज की बात करूँ तो यहाँ पर आपके पास क्या है बेटा, दो कोर्सेज हैं, CBT 1 plus CBT 2 और आपके पास क्या है सर, सिर्फ CBT 1। CBT 1 की बात करें तो ये मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आप लोगों के पास प्रेजेंट है। CBT 1 plus CBT 2 आपके पास बात करें सात सौ सतहत्तर रुपये में आप लोगों को क्या कराया जा रहा है भाई, प्रोवाइड कराया जा रहा है। तो ये दोनों कोर्सेज को आपको देखना है, दोनों कोर्सेस में से आपको आपके लिए जो सुटेबल हो आप उसको परचेज कर सकते हैं और अपने प्रिपरेशन को और मजबूत और धार दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इनसे बिल्कुल भी आप लोगों को क्या करना है, बिल्कुल भी इनसे लगे रहना है, इन पर अपना काम जो है, इन पर अपना काम फोकस जो है वो बनाए रखना है, ठीक। इनको भी आप जो GATE ACADEMY की वेबसाइट है, एप्लीकेशन है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से कहीं से भी इसको परचेज कर सकते हैं, आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड हो जाएंगी। यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ आप लोगों से, गेट जो भी साथी गेट के एस्पिरेंट्स हैं, गेट 2025, गेट 2026, गेट 2027 के कोर्सेज भी हमारे लाइव हैं एप्लीकेशन पर, ठीक है। सभी चीज़ें रिकॉर्डेड आपके रिकॉर्डेड मोड में आपके पास हैं, तो आप इनको भी जाकर क्या कर सकते हैं, इनको भी जाकर आप परचेज कर सकते हैं एप्लीकेशन की हेल्प से। कुछ और चीज़ें भी हैं, RRB JE, SSC JE का आपके पास जो बैच है, ठीक है, campus recruitment training, all state and AE and JE, ठीक है, स्मार्ट कोर्सेस, डोपामीन कोर्सेस, ठीक है, engineering services, non tech, GATE subject wise combos, ये सभी चीज़ें आपके पास अवेलेबल हैं एक रूफ के अंदर, एक ट्री के अंदर, एक रूफ के अंदर, एक ट्री के अंदर सभी चीज़ें आपके पास क्या है बेटा, अवेलेबल हैं, ठीक है। वो आपके पास क्या है सर, वेबसाइट GATE ACADEMY की, आप लोग जाकर इनको भी परचेज कर सकते हैं, इनसे भी अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत और सुदृढ़ जो है वो कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं बात करूं आपके पास वॉल्यूम वन, वॉल्यूम वन किसके सर आपके पास फिजिकल, फिजिकल कॉपी किसकी सर आपके पास GATE ACADEMY की हार्ड बुक, ठीक है, हार्ड कॉपी। और आपके पास क्या सर, अगर मैंने बात की आपसे क्या सर, तो ये आपके पास वॉल्यूम वन के जो सब्जेक्ट हैं, fluid mechanics, thermodynamics, heat transfer, R A C, mechanics of material, machine design, general aptitude, ये आपके पास वॉल्यूम वन के सारे सब्जेक्ट्स हैं। ये आपको इस क्यूआर कोड के माध्यम से क्या हो सकते हैं, इस क्यूआर कोड के माध्यम से आपको देखने को सभी चीज़ें मिल सकती हैं। तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं, बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी, इस क्यूआर कोड के माध्यम से आप क्या कर सकते हो, इनके साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। ये आपके पास क्या है सर, क्यूआर दूसरी वॉल्यूम का क्यूआर कोड है, ठीक है। तो इससे भी आप लोग इसमें सब्जेक्ट्स जो हैं वो आपके पास mechanics, TOM, industrial, production, mathematics, ये आपके पास दूसरी वॉल्यूम की बात करते हैं। अभी आपके पास बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैंने बताया कि आपको एक अच्छी चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा, अभी आप लोगों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। ये क्या है ज़बरदस्त चीज़, ये आपके पास क्या है बेटा, हैंडबुक, ठीक है।
ये क्या है आपके पास, हैंडबुक मैकेनिकल इंजीनियरिंग की, कैसे फॉर्मेट में, ई बुक की फॉर्मेट में, ठीक है, कैसे फॉर्मेट में, ई बुक की फॉर्मेट में आपके पास क्या है सर है, ठीक है। इसमें कंसेप्ट्स, थ्योरी, फॉर्मूला सभी चीज़ें प्रेजेंट हैं, सभी चीज़ें क्या हैं, प्रेजेंट हैं, ठीक। आपके गेट ईएससी एग्जाम हो, पीएसयूज का एग्जाम हो, एसएससी का हो, आरआरबी का हो, किसी भी स्टेट और जेई का एग्जाम हो, या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसके अंदर ये आता है, तो ये गूगल ई बुक्स, गूगल बुक्स के माध्यम से आप इसको परचेस कर सकते हैं, इस क्यूआर कोड के माध्यम से भी परचेस कर सकते हैं। जबरदस्त, आप कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, आपको कुछ भी कैरी करने की जरूरत नहीं, अपना फोन खोला, बुक्स खोली और उसको आराम से आप क्या कर सकते हो, पढ़ सकते हो। प्राइस मात्र दो सौ बाईस रुपये, प्राइस मात्र दो सौ बाईस रुपये आपके सामने रहेगा। इस चीज़ को आपको क्या रखना है बेटा, इस चीज़ को आप लोगों को ध्यान रखना है। तो ये भी आप लोग क्या कर सकते हो, इसको भी आप लोग परचेस कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को और मजबूत और अच्छे तरीके से आगे की तरफ बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो चलिए आगे की तरफ चलते हैं, शुरुआत करते हैं अपने आज के कॉन्सेप्ट की, आज की चीज़ों की। जैसा कि आप लोगों को पता है, ठीक है, जैसा कि आप लोगों को पता है, ठीक, चलिए, जैसा कि आप लोगों को पता है कि भाई हम लोगों को स्टार्ट करना है क्या, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है, और आपका moment of inertia and moment of inertia, centre of gravity and moment of inertia, ठीक है। तो अगर हमने इसकी बात की तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या, देखो सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपके पास क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी हमारे पास क्या, जिसको सीओजी बोलते हो, ये होता क्या है आपके पास किसी भी बॉडी, किसी भी बॉडी, अब जैसे कोई एक लेट सपोज ये कोई एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसका वेट है, इसका क्या है, कुछ वेट है, ठीक है, इस बॉडी का कुछ वेट है। तो आपने कैसे माना कि सर ये वेट आपके पास यहीं पर लग रहा होगा? मैं तो बोल रहा हूँ कि सर यहाँ पर भी हो सकता है, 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 यहाँ पर भी, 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 मतलब कहीं पर भी इसका वेट जो है वो हो सकता है। अब आपको पता है कि होता क्या है, आपको पता है कि ये जो ब्लॉक है, ठीक है, ये जो कोई भी बॉडी है वो छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी होगी। अब पार्टिकल का खुद का कुछ वेट होगा, खुद का कुछ वेट होगा। अब उनको क्या कर दिया गया, उनको एक साथ क्लब कर दिया गया। अब हमारे लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है कि किस चीज़ के बारे में पढ़ना, हर एक इंडिविजुअल पार्टिकल के बारे में पढ़ना, हर एक इंडिविजुअल पार्टिकल के बारे में पढ़ना। तो जैसे हमारे पास रिजल्टेंट वहां पर था कि जितने छोटे छोटे फोर्सेस लगते हैं उनका सबका सम हमारे पास क्या हो जाता है, वो रिजल्टेंट हो जाता है, रिजल्टेंट फोर्स हो जाता है। वैसे ही हमारे पास यहाँ पर कुछ है आपके पास सेंटर ऑफ ग्रेविटी से रिलेटेड भी, कि जितने भी आपके पास छोटे छोटे फोर्सेस जो हैं वो आपके पास यहाँ से लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास क्या है सर, यहाँ से आपके पास कुछ चीज़, कोई ऑब्जेक्ट, कोई कंडीशन आपके पास आ गई जो कि आपके पास क्या है, जो कि आपके पास बेटा क्या है, ये आपके पास काम किसका कर रही है, ये आपके पास बेटा काम कर रही है किसका, आपके पास बेटा ये काम कर रही है आपके पास ये उस सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट का काम कर रही है कि मतलब ये छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर जो आपके पास ये बना हुआ है ऑब्जेक्ट, इससे आपके पास क्या है, हम लोग मानते हैं, अब इनका कोई कॉमन पॉइंट, कोई रिजल्टेंट पॉइंट कि हमने मान लिया कि पूरी बॉडी का, पूरी बॉडी का मान लिया है, पहले ये चीज़ ध्यान से सुनना कि हमने क्या माना है, यहाँ पर माना है कि हमारी पूरी बॉडी का वेट किसी एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड होता है, उस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, उस पॉइंट को ही हम लोग बोलते हैं COG, centre of gravity, centre of gravity point, ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट मतलब पूरी बॉडी का जो वेट है वो यहीं पर कंसीडर्ड होगा, वो यहीं पर कंसीडर्ड होगा। तो ये कितना होता है, M into G, M into G. अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर यहां तो जी तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है, कांस्टेंट है, मास हो सकता है बदल जाए, ठीक है। तो यहाँ पर ये छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं, इनका इनका आपके पास जो है वो मास कैसे आएगा, इनका मास तो बेटा ऐसा ही आएगा कि अगर ये आपके पास छोटे छोटे पार्टिकल होंगे, इनका लेट सपोज कुछ ये दो किलो, एक किलो, दो सौ ग्राम, चार सौ ग्राम, आठ सौ ग्राम, मतलब कुछ इस तरीके से इनका मास हो सकता है अलग अलग, इसका अलग, इसका अलग, इसका अलग, मतलब हर सबका अलग अलग कुछ अपना डिफरेंट डिफरेंट मास जो है वो हो सकता है। अब ये कंप्लीटली बॉडी है, कंप्लीट बॉडी किसी एक पॉइंट पर, किसी एक पॉइंट पर क्या है, कंसंट्रेटेड होगी। यहां पर इस पर क्या लग रहा होगा, इसका जो मास होगा इसको क्या बोलते हैं, सीओएम, मतलब आपके पास क्या sir, centre of mass, centre of mass. देखो डिफरेंस क्या है सेंटर ऑफ ग्रेविटी में, सेंटर ऑफ मास हमारे पास वो पॉइंट होता है जहां पर पूरे सिस्टम का हम लोग मानते हैं कि यहां पर मास एज्यूम्ड है कि एक पॉइंट है जिस पर पूरे सिस्टम का मास हमारे पास लगा हुआ है। सेंटर ऑफ ग्रेविटी वो पॉइंट होता है, centre of centre of gravity वो पॉइंट होता है जहां पर वेट, जहां पर वेट हमारे पास क्या होता है, पूरी बॉडी का मानते हैं कि यहां पर ही लग रहा है, एज्यूम करते हैं कि यहां पर ही हमारे पास पूरी बॉडी का वेट कंसंट्रेटेड है, ठीक है। अब कई बार आप तुम लोग देखा होगा कि हम लोग सर सीओएम की तो कैलकुलेशन नहीं करते हैं, ठीक है, अगर थोड़ा बहुत आप लोगों ने बेसिक पढ़ा होगा, लेकिन आपने क्या देखा होगा कि हम लोग जब भी कभी क्या करते हैं, स्मॉलर बॉडीज की बात करते हैं। हम लोग जो पढ़ते हैं वो स्मॉलर बॉडीज को पढ़ते हैं, बड़ी बॉडीज को नहीं पढ़ते। बड़ी बॉडीज को क्या है, हम लोग नहीं पढ़ते। तो बड़ी बॉडीज को, शिप्स वगैरह को हम लोग यहाँ पर स्टडी नहीं करते। तो यहाँ पर अगर उस उन सभी चीज़ों को कंसिडर करोगे तो वहां पर सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट अलग होता है, सेंटर ऑफ मास पॉइंट अलग होता है, ठीक। लेकिन हम लोग जो पढ़ते हैं स्मॉलर बॉडी के लिए, उनके लिए सेंटर ऑफ मास और सेंटर ऑफ ग्रेविटी आपके पास सेम होता है। किसके लिए? स्मॉलर बॉडी के लिए। किसके लिए? स्मॉलर बॉडी के लिए, ठीक है। Is that clear?
ये आपके पास इतनी चीज़ क्लियर है कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी और centre of mass, centre of gravity और सेंटर ऑफ मास, ठीक है। चलिए, तो अगर मैं आप लोगों से बात करूं कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी सबसे पहले, it is a point where entire weight of the system, entire weight system of the body is assumed to be concentrated, is assumed to be concentrated. इसको क्या माना गया है, आपने माना है कि इसको क्या है सर आपके पास, इसको एक जगह पर हमने क्या माना है सर, ये कंसंट्रेटेड हमारे पास फोर्स यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं आपके पास क्या सर, सेंटर ऑफ मास के बारे में, सेंटर ऑफ मास के बारे में, ठीक है, सेंटर ऑफ मास के बारे में, तो यहाँ से हमारे पास क्या है सेंटर ऑफ मास के बारे में, it is a point where entire, entire, entire mass, entire mass of the system, mass of the system or body is assumed to be concentrated, is assumed to be concentrated, ठीक है, is assumed to be concentrated. अब अच्छा, आपके पास यहाँ पर एक note point, COG and COM, this is COG, this is COM, is same for small bodies, smaller bodies, but different in larger bodies, ठीक है, डिफरेंट इन लार्जर बॉडीज। तो यहाँ पर हमारे पास क्या होता है, यहाँ पर होता है ये आपके पास COG और COM, ठीक है, COG और COM आपके पास ये होता है, ठीक है, इतनी चीज़ क्लियर, इतनी चीज़ क्लियर, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं कि ये आपके पास क्या है, अगर हमने बात किया किसकी सर, सेंट्रॉइड्स की, सेंट्रॉइड्स ये हम अभी देखो ये इसको लिख लो फिर मैं समझा देता हूँ, ठीक। These are geometrical centers, geometrical centers defined for 3D, 2D, 1D, defined for 3D, 2D, 1D objects, defined for 3D, 2D, 1D objects where entire volume, area, length, length मतलब 3D के लिए ये वॉल्यूम, 2D के लिए एरिया, ठीक है, 1D के लिए लेंथ, ठीक है, length are assumed to be concentrated, concentrated, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास क्या सर, अगर हमने बात किया sir centroids of volume, centroids of volume मतलब सी ओ वी की बात कर रहा है, सी ओ वी की बात कर रहा है, मतलब ये आपके पास क्या सर थ्री डी, थ्री डी, और इसका आपके पास क्या मतलब है सर, यहाँ से स्पेस, ठीक है। अगर हमने बात किया सर सेंट्रॉइड्स ऑफ एरिया, तो मतलब आपके पास क्या सर सी ओ ए, तो यहाँ पर हमारे पास क्या सर ये टू डी, मतलब ये हमारे पास क्या है सर प्लेन, ठीक है। अगर हमने बात किया सर सेंट्रॉइड्स ऑफ लेंथ, ठीक है, सेंट्रॉइड्स ऑफ लेंथ मतलब सी ओ एल की बात की तो सर यहाँ पर हमारे पास क्या है सर वन डी, इसका मतलब हमारे पास क्या है सर ये लाइन, ठीक है, इसका मतलब हमारे पास क्या है सर ये लाइन, ठीक। तो ये हमारे पास क्या है सर अलग अलग चीज़ें जो है वो हमको देखने को मिल रही हैं कि मतलब सेंट्रॉइड्स हमारे पास क्या होते हैं, ये आप लोग सुनते होंगे what is centroids, what is centre of mass, what is centre of gravity. तो ये आपके पास है क्या, ये आपके पास जो है सेंटर ऑफ ग्रेविटी की बात करेंगे तो ये आपके पास क्या है बेटा, आपके पास जहां पर पूरी बॉडी का वेट कंसंट्रेटेड मानते हैं, एज्यूम्ड मानते हैं, वो हमारे पास centre of gravity. Centre of mass जहां पर मास एज्यूम्ड मानते हैं वो। सेंट्रॉइड्स क्या होते हैं, ये जियोमेट्रिकल सेंटर्स होते हैं, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, what is centroids, that is geometrical centres. क्या होते हैं, जियोमेट्रिकल सेंटर्स जो है वो आपके पास होते हैं। कौन कौन सेंट्रॉइड्स जो है वो जियोमेट्रिकल सेंटर्स होते हैं, ठीक है। अब किसी भी बॉडी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालने के लिए वो आपके पास अलग-अलग कंडीशंस होती हैं, लेकिन अगर आपको किसी भी बॉडी की सेंटर ऑफ ग्रेविटी चाहिए तो आप लोग क्या करते हो, एक्स अबाउट और वाई अबाउट कुछ निकालते हो, ठीक है। तो यहां पर मैं डायरेक्टली लिख देता हूं centre of gravity, of any body, any body या फिर सिस्टम, जो भी समझ लो, ठीक है, एनी बॉडी या फिर सिस्टम। मतलब देखो यहाँ पर जैसे आपके पास क्या है, जैसे ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, जैसे ये कोई ऑब्जेक्ट है, इसमें हम लोग क्या लेके चलते हैं, देखो ये हमारे पास कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो इसकी कोई थिकनेस भी होगी। अब इसमें क्या क्या होगा, ठीक है, यहाँ पर आपके पास क्या क्या होगा, ये जो ऑब्जेक्ट है ये कुछ सी एक प्लेन के अंदर है, मैं लेट सपोज कुछ ये मान लो, ठीक है, ये कोई ये कोई इसी प्लेन में, ठीक है, एक्स वाई प्लेन के अंदर आपके पास है। अब इस ऑब्जेक्ट के अंदर क्या क्या चीज़ें होंगी भाई, इसका आपके पास आपको पता है कि सर मास होगा कुछ, इसका कुछ पता है, वेट होगा, एरिया होगा, वॉल्यूम होगा, ठीक, थिकनेस हो सकती है, और इसकी सर, सर आपके पास डेंसिटी हो सकती है। इसमें से थिकनेस और डेंसिटी को हम लोग क्या लेते हैं, बस यूनिफॉर्म लेते हैं, बस आप ये ध्यान रखना क्योंकि कई बार ऑब्जेक्ट में ये पूछ सकता है। तो थिकनेस और डेंसिटी को हम लोग यूनिफॉर्म लेते हैं। तो ये थिकनेस आपके पास, ये जो चौड़ाई देख रहे हो, ठीक है, कितना आपके पास थिक है, तो इसको थिकनेस को थिकनेस को और हमारे पास क्या होता है सर, डेंसिटी को हम लोग क्या कर लेते हैं, डेंसिटी को हम लोग क्या करते हैं भाई, इसको हम लोग क्या लेते हैं, यूनिफॉर्म हम लोग लेते हैं। यूनिफॉर्म लेकर हम लोग क्या करेंगे, चलेंगे, ठीक है। और ये भी बेसिकली हमारे पास क्या है सर, जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी हम लोग पढ़ रहे हैं एनी बॉडी में, ये भी ये भी हम लोग किसके अंदर पढ़ रहे हैं, ये प्लेनर बॉडीज के अंदर की बात करें, ठीक है, प्लेनर बॉडीज के अंदर की हम लोग बात करें क्योंकि यही हमारे पार्ट में है, यही हमको पढ़ना है। प्लेनर बॉडीज की हम लोग बात करेंगे, three D body three D body के अंदर भी हम लोग बाद में फर्दर देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम चर्चा करते हैं सेंटर ऑफ ग्रेविटी की, तो यहाँ पर बेटा आपके पास क्या होता है कि अगर आपको आपके पास किसके क्या इसके कोऑर्डिनेट ही तो चाहिए होते हैं कि कहाँ पर होगा, तो लोकेशन लेट सपोज यहाँ पर आई, लोकेशन लेट सपोज लोकेशन की वैल्यू क्या है सर, लोकेशन की वैल्यू कहीं यहाँ पर आई, तो सर यहाँ पर पहुंचोगे कैसे, यहाँ पर पहुंचोगे कैसे कि सर ये एक्स डायरेक्शन में कितना है और वाई डायरेक्शन में कितना है, तो यहाँ से बेसिकली आपके पास कोऑर्डिनेट आते हैं, मतलब कोऑर्डिनेट जो आते हैं सीओजी के, वो किस फॉर्मेट में आते हैं, ये X bar comma Y bar के फॉर्मेट में आएंगे। किसके फॉर्मेट पे आएंगे, X bar comma Y bar के फॉर्मेट पे आपके पास आएंगे। बाकी नॉर्मल वैल्यूज एक्स वाई के रिस्पेक्ट में दे रखी रहेंगी, लेकिन जब बात होगी सेंटर ऑफ ग्रेविटी की, एक्स बार वाई बार के रिस्पेक्ट में आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। तो अगर यहां पर एक्स एक्स बार के रिस्पेक्ट में लिखें तो हमारे पास क्या है sir, W W I X I divided by आपके पास सिग्मा एक्स आई, ठीक है। एक्स बार निकालने के लिए आपके पास क्या है सर, पार्टिकल की पार्टिकल की लेट सपोज कुछ ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल है, यहाँ पार्टिकल है, तो ये डिस्टेंस जो है एक्स एक्स ये एक्स डायरेक्शन में जो डिस्टेंस है, मतलब ये एक्स वन हो गया, इस पार्टिकल की डिस्टेंस यहाँ से देख लो कितनी हो गई सर, एक्स टू हो गई ये डिस्टेंस, ठीक है, एक्स टू डिस्टेंस हो गई, इस पार्टिकल की डिस्टेंस देख लो ये कितनी होगी सर, एक्स थ्री डिस्टेंस हो गई, ठीक है, क्या हो गई सर, ये एक्स थ्री डिस्टेंस हो गई। तो सर ये एक्स बार कैसे आया बेटा, एक्स बार आपके पास कुछ ये है, ये है आपके पास, मतलब ये इसको माना सर हमने क्या सर, इसकी डिस्टेंस हमारे पास क्या सर, ये हमारे पास क्या हो गई सर, एक्स बार हो गई। तो मतलब ये डिस्टेंस हमारे पास अगर ये हो गई तो फिर हमने क्या करा सर, मोमेंट निकाला, ठीक है, वेरिंगन्स थ्योरम लगाई, तो वहां से हमारे पास ये आया एक्स एक्स के लिए, ठीक है, ये हमारे पास किसके लिए आया सर, एक्स बार के लिए आया। तो इसको हम लोग कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, अगर दूसरे तरीके से लिखना चाहो, X bar equals to Integral of, integral of x d W, d W divided by आपके पास क्या सर, डी डब्ल्यू, ठीक। इसको इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करा जा सकता है, एक बार इंटीग्रल के फॉर्मेट में पूछा है तो इसको भी आप लोग क्या कर लो, लिख लो। वैसे आपके पास 99 चीजें यहीं से आपके पास देखने, देखने को मिलेंगी। जब इनके एप्लीकेशन सॉल्व करोगे, जब इनके एप्लीकेशन सॉल्व करोगे तभी ये चीजें आपके पास होंगी, तभी ये चीजें आपके पास क्या होंगी सर, आपके पास आएंगी, ठीक। तो इसका डेरिवेशन नहीं बता रहा, डायरेक्टली फॉर्मूले ही बता रहे हैं आपको। यहाँ से आपके पास क्या sir, W I Y I divided by sigma Y I, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब इसी तरीके से इस, इस ऑब्जेक्ट की वाई डिस्टेंस कैसे निकालोगे, तो सर ये यहाँ पर आपके पास ऊपर से नीचे आपके पास क्या हो जाएगा सर, ये वाई वन हो गया, लेट सपोज ये आपके पास क्या हो गया सर, ये आपके पास लेट सपोज वाई टू हो गया, ठीक। तो मतलब इसी तरीके से एक्स से आप जब मेजर, मेजरमेंट लोगे तो बेटा आपके पास वाई की वैल्यू आएंगी, ठीक है। वाई डायरेक्शन में ऊपर, ऊपर नीचे वैल्यू आपके पास वाई, साइड साइड में एक्स, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। यहां से ये भी कुछ इसी तरीके से लिखा जा सकता है, y bar equals to, y bar equals to integral of y d W upon में क्या sir, integral of D W. ये इस रिस्पेक्ट में ये भी लिखा जा सकता है, तो इसको भी क्या रखना है, इसको भी ध्यान रखना है, इसको भी क्या रखना है, इसको भी ध्यान रखना है, अपने मन में बिल्कुल अच्छे तरीके से रखना है, अच्छे तरीके से रखना है। अब सेंटर ऑफ ग्रेविटी आ गई, ठीक। देखो इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या होता है, एक ही सॉल्व करो उससे हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं, एक ही सॉल्व करो उससे वैल्यू निकाल सकते हैं, लेकिन तुम अब नहीं कराए हो सॉल्व तो सबके फॉर्मुलेस क्या लिख लो, लिख लो, ठीक है। सेंटर ऑफ मास के केस में, centre of mass of any body, कहीं कहीं पर जो थोड़ा सा क्या है क्रैश कोर्स में ऐसा रहता है ना कि बहुत सारी चीज़ें आप इजीली कर भी सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आपको रटनी भी पड़ जाएंगी, तो ये थोड़ा सा क्या है, ये थोड़ा सा एक ड्रॉबैक भी है, अच्छी भी चीज़ है, अच्छी भी चीज़ है, ड्रॉबैक भी है, ठीक। तो यहाँ पर आपके पास ये एक्स बार कितना हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आपके पास क्या है, तो अभी यहाँ पर हम लोग सिर्फ फॉर्मूले फॉर्मूले की चर्चा करेंगे। एक्स बार, एक्स बार ये कितना हो जाएगा, summation of, summation of M I X I divided by summation of M I, ठीक है, summation of M I, summation of M I X I upon में क्या sir, summation of M I, ठीक है। इसी तरीके से हमने क्या सर वाई बार की चर्चा करी, तो हमारे पास क्या sir, summation of M I Y I divided by summation of M I, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या सर वाई बार निकल कर आ गया, ठीक है, वाई बार निकल कर आ गया, ठीक है, वाई बार निकल कर आ गया। ये हमारे पास क्या है सर, सेंटर ऑफ मास निकल कर आ गया, सेंटर ऑफ मास निकल कर आ गया। अभी आपके पास अगर हम लोग इसी तरीके से सेंटर ऑफ मास निकल कर आ गया, तो अगर हम चाहें, अगर हम चाहें तो सर हम क्या निकाल सकते हैं, हम लोग यहाँ से सेंट्रॉइड्स भी निकाल सकते हैं। सेंट्रॉइड्स आपके पास क्या sir, geometrical centres, geometrical centres होते हैं, तो ये सॉलिड बॉडीज के लिए हम लोग जनरली निकालते हैं। तो सेंट्रॉइड्स की अगर हमने बात करा, सेंट्रॉइड्स, इसको नेक्स्ट स्लाइड में कंप्लीट कर देते हैं, ठीक है। सेंट्रॉइड्स, आपको पता है क्या होता है सर, ज्योमेट्रिकल सेंटर्स होते हैं, इनकी एप्लीकेशन इंपॉर्टेंट है, इनके फॉर्मूले, ये वाले फॉर्मूले नहीं इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्या पूछेगा, कुछ नहीं पूछेगा, बस थोड़ी बहुत थ्योरेटिकली पॉइंट ऑफ व्यू से भले ही थोड़ा बहुत आपके लिए पूछ बैठे, बट लेकिन इसके जो एप्लीकेशंस हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उन चीज़ों पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है, उन चीज़ों पर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। क्या है आपके पास सेंट्रॉइड्स, यहाँ पर अगर हमने बात किया किसका सर, सबसे पहले centroids of volume, centroids of volume, centroids of volume किसके लिए निकालेंगे भाई, थ्री डी के लिए निकालेंगे, ठीक है। वॉल्यूम किसका निकालते हो, थ्री डी ऑब्जेक्ट्स का निकालते हो। थ्री डी ऑब्जेक्ट्स का वॉल्यूम अगर निकालते हो तो यहाँ से आपके पास क्या सर, यहाँ से आपके पास क्या आएगा, जैसे जो फॉर्मूले पीछे हैं वही वही चलेंगे, फॉर्मूले वही चलेंगे, लेकिन थोड़ा सा चेंज रहेगा, ठीक है, थोड़ा सा बस चेंज रहेगा। X bar equals to summation of V I X I divided by summation of V I, ठीक है, ये एक्स बार हो गया, ठीक है। इसी तरीके से हमारे पास क्या sir, Y bar equals to summation of V I Y I summation of V I, तो ये आपके पास क्या है सर, ये आपके पास, ये आपके पास क्या हो गया सर, सेकेंड हो गया, ठीक है, मतलब आपके पास क्या सर, वाई बार के रिस्पेक्ट में हो गया। इसी तरीके से अगर हमने बात किया, इसी तरीके से अगर हमने बात किया किसका sir, centroids of area, centroids of area, यही तो क्वेश्चन लगाते हो sir, A one B one equals to A two B two, ठीक है, यही यही वाले क्वेश्चन लगाते हो। ए एक्स एक्स बार निकालने के लिए A one into X one plus A one into X two, A two A two into X two, यही वाले फॉर्मूले हैं सब, ठीक है। यहाँ आपके पास क्या सर, एक्स बार कितना हो जाएगा sir, summation of A I X I upon में क्या, तुम्हारे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समीशन ऑफ ए आई, ठीक है। अब ये ये क्या सर, ये यही तो फॉर्मूला है, ये वाला फॉर्मूला क्या है, अगर इसको ओपन करके लिखना चाहो sir, A one X one plus A two X two कहाँ तक, मतलब जितने भी पार्ट, जितने भी केसेस बन रहे हैं, A N X N upon में कितना सर आपके पास, अपॉन में कितना सर, ए वन फिर ए टू फिर ए थ्री, इस तरीके से जोड़ते हुए चले जाते हैं ए एन तक जितने भी नंबर्स हों, तो बस वही कॉन्सेप्ट है, वही कॉन्सेप्ट है, ये ध्यान रखना है तुमको, ये तुमको सभी क्या करना है, ध्यान रखना है, ठीक है। जब इसके आप क्वेश्चंस करेंगे तब ये ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन अभी समझ लो, अगले सेशन में इसके क्वेश्चंस करेंगे। <laughs> वाई बार की बात करते हैं तो वाई बार की बात अगर हम लोग करेंगे तो ये summation of A I Y I upon में क्या sir, summation of A I A I, ठीक है, ये आपके पास क्या हो गया सर, ये आपके पास हो गया एरिया के लिए। अब लेंथ के लिए भी लिख सकते हो, ठीक है, लेंथ के लिए भी क्या कर सकते हो, लिख सकते हो, लेंथ के लिए भी लिख सकते हो। लेंथ के लिए क्या हो जाएगा, सेंट्रॉइड्स ऑफ लेंथ मतलब ये किसके लिए, वन डी के लिए निकालोगे। एरिया किसके लिए निकाल रहे हो, टू डी के लिए निकाल लो। एरिया किसके लिए निकाल लो भाई, ये टू डी के लिए निकाल लो, ठीक है। अब सेंट्रॉइड्स ऑफ लेंथ की बात करोगे तो यहाँ पर से कुछ नहीं करना है, एक्स बराबर summation of L I X I upon में समीशन ऑफ एक्स आई, ठीक है। इसी तरीके से वाई बराबर समीशन ऑफ वाई बराबर summation, summation L I Y I upon में क्या sir, summation of Y I, ठीक है। बस यही ध्यान रखना है, बस यही ध्यान रखना है। बाकी क्वेश्चंस कराएंगे तो सारी चीज़ें आपको कवर करा देंगे, बाकी सारी चीज़ें क्वेश्चन जो करा, जब कराएंगे तो सभी चीज़ें हम लोग क्या कर लेंगे वहाँ पर कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर अभी इस सेशन को हम लोग यहीं पर समाप्त कर देते हैं, ठीक है। इस सेशन को हम लोग क्या कर देते हैं, यहीं पर समाप्त कर देते हैं। अब थोड़ा सा मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाला पार्ट है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया के वाले पार्ट को हम लोग नेक्स्ट सेशन में थोड़ा सा शुरुआत करेंगे, उसके बारे में देखेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया की थ्योरी नेक्स्ट सेशन में, और फिर क्वेश्चंस जो है वो हम लोग फर्दर सेशंस के अंदर देखेंगे, ठीक है। फर्दर सेशंस के अंदर क्वेश्चंस देखेंगे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाले पार्ट को नेक्स्ट सेशन में शुरुआत करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए फिलहाल सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, मुलाकात करेंगे आपसे कल, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिए। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you class, thank you so much.